गुड इवनिंग हम लोग इस वीडियो में एक बहुत इंपॉर्टेंट टॉपिक पढ़ेंगे MENINGITIS और उसमें भी बैक्टीरियल MENINGITIS ये बहुत इंपॉर्टेंट टॉपिक होता है C N S microbiology second year में। और अगर आपके एग्जाम में सी एन एस आ रहा है तो MENINGITIS उसमें एक श्योर शॉर्ट क्वेश्चन होता है लॉन्ग आंसर क्वेश्चन ठीक? सो हम लोग स्टार्ट करते हैं MENINGITIS सबसे पहले डेफिनेशन पढ़ते हैं। जो जो डेफिनेशन है, ये सिर्फ MENINGITIS की है। MENINGITIS क्या होता है? Meningitis is a brain threatening infection of leptomeninges देखिए, हमारे जो हमारा ब्रेन होता है, उसमें उसको ये, ये मान लो ब्रेन उसको तीन लेयर्स ने सराउंड किया है। सबसे बाहर ड्यूरामेटर फिर एरेक्नॉइड फिर पायामेटर ठीक? तो ये जो इनर टू लेयर्स होती हैं एरेक्नॉइड और पायामेटर इनको हम लोग क्या बोलते हैं? लेप्टोमेनिंजिस तो ये इनका इन्फेक्शन होता है। ठीक? और ये इस इन्फेक्शन में सब एरेक्नॉइड स्पेस ये स्पेस क्या होता है? तो देखो एरेक्नॉइड और पायामेटर के बीच का जो स्पेस है इसे बोलते हैं सब एरेक्नॉइड स्पेस इसका भी इन्वॉल्वमेंट हो सकता है। ठीक है? So meningitis is a brain threatening infection of leptomeninges surrounding brain and spinal cord with involvement of sub arachnoid space अब <clears throat> हम लोग बात करते हैं बैक्टीरियल MENINGITIS की। सबसे पहले बैक्टीरियल MENINGITIS को हम लोग पायोजेनिक MENINGITIS भी कहते हैं। पायोजेनिक MENINGITIS ठीक? ये दो टाइप का हो सकता है। बैक्टीरियल MENINGITIS दो टाइप का हो सकता है एक्यूट और क्रोनिक जो एक्यूट वाला होता है उसको हम लोग क्या बोलते हैं? पायोजेनिक MENINGITIS अच्छा तो इसमें होता क्या है? Acute purulent infection within subarachnoid space characterized by elevated PMNL cell in CSF polymorphonuclear cells PMNL cell क्या होती हैं? ये न्यूट्रोफिल्स ही होती हैं। ये बहुत इंपॉर्टेंट चीज़ है ध्यान रखना है आगे आगे काम आएगा। मैं क्या कह रहा हूँ? पीएमएनएल सेल बढ़ जाती हैं और ये क्या होती हैं? न्यूट्रोफिल्स ही होती हैं। ठीक? सो एक्यूट प्यूरुलेंट मतलब पस भी बनता है एक्यूट प्यूरुलेंट इन्फेक्शन कहाँ पे? सब एरेक्नॉइड स्पेस में, जिसमें P M N L cell C S F में बढ़ जाती हैं, ठीक? अब एजेंट्स कौन कौन से ऑर्गेनिज्म ये कॉज करते हैं वो हमको पढ़ना है। देखें, सबसे पहले हम लोग पढ़ेंगे ओवरऑल मोस्ट कॉमन ऑर्गेनिज्म कौन कॉज करते हैं? नियोनेट में और अडल्ट में, ठीक? मैं बिल्कुल ये नहीं चाहता कि आप इसमें एक या दो एग्जाम्पल याद करें, सारे के सारे एग्जाम्पल याद करने पड़ेंगे, ठीक? कोई चारा नहीं है, क्योंकि एग्जाम में आता है। सो, सबसे कॉमन जो ओवरऑल मोस्ट कॉमन कॉज होता है एक्यूट बैक्टीरियल MENINGITIS का होता है स्ट्रेप्टोकोकस न्यूमोनी फिफ्टी परसेंट तक पेशेंट में यही इन्फेक्टेड ऑर्गेनिज्म होता है यही कल्प्रिट ऑर्गेनिज्म होता है। ठीक उसके बाद मेनिंजोकोकस ये पच्चीस परसेंट केसेस में होता है। स्ट्रेप्टोकोकस एगेलेक्टी ये फिफ्टीन परसेंट केसेस में होता है। और जो लिस्टीरिया होता है ये टेन परसेंट केसेस में होता है। और हीमोफिलस इन्फ्लुएंजा ये less than ten percent cases में होता है। ठीक नियोनेट्स में मोस्ट कॉमन ऑर्गेनिज्म होता है स्ट्रेप्टोकोकस एगेलेक्टी ठीक इसके अलावा इकोलाई भी कॉज कराता है क्लेबसिएला भी कॉज करवाता है और लिस्टीरिया भी कॉज करवाता है। अडल्ट में स्ट्रेप्टोकोकस एगेलेक्टी मोस्ट कॉमन ऑर्गेनिज्म होता है और लिस्टीरिया होता है। तो देखो ओवरऑल नियोनेट और अडल्ट में दो ऑर्गेनिज्म तो बिल्कुल कॉमन है स्ट्रेप्टोकोकस एगेलेक्टी और लिस्टीरिया तो अगर कुछ याद नहीं आ रहा है तो कम से कम ये तो याद ही रखना, क्योंकि ये नियोनेट में भी कॉज करवाते हैं अडल्ट में भी कॉज करवाते हैं और ओवरऑल भी मोस्ट कॉमन ऑर्गेनिज्म कौन से होते हैं? स्ट्रेप्टो ये मोस्ट कॉमन ऑर्गेनिजम्स में आते हैं। लेकिन स्ट्रेप्टोकोकस न्यूमोनी को मत भूलना, क्योंकि ये क्या है? मोस्ट कॉमन कॉज होता है बैक्टीरियल MENINGITIS का। ठीक, अब आते हैं पैथोजेनेसिस क्या है? बहुत आसान है। देखो ये droplet infection transmitted through droplet of respiratory secretion मान लीजिए किसी के MENINGITIS हुआ तो देखो एक चीज़ पहले समझ लो, जो भी मैंने आपको ऑर्गेनिज्म बताया स्ट्रेप्टोकोकस न्यूमोनी ठीक है, ये सब क्या है? ये सब मेनली हम लोगों में कफ कफ वगैरह करवाते हैं, ठीक है, कफ यही सब होता है, निमोनिया करवाते हैं, लंग इन्फेक्शन करवाते हैं। तो ये हम लोग के जो एरोसोल्स होते हैं, मान लीजिए कोई आदमी है वो स्ट्रेप्टोकोकस न्यूमोनी से इन्फेक्टेड है, तो जो वो जब वो छींकेगा, कफ करेगा, तो उसके कफ में स्ट्रेप्टोकोकस न्यूमोनी होता है, ठीक।
तो उस transmitted through droplet of respiratory secretion अब उसने छीका और वो इन्फेक्शन क्या हो गया, ट्रांसमिट हो गया, जो उससे क्लोज कॉन्टैक्ट थे उसमें, ठीक। अब रूट कैसे, रूट क्या होता है इनका, तो ये मोस्ट कॉमनली जो बैक्टीरिया होता है ये हिमेटोजेनस रूट से ब्रेन तक पहुंचता है। ये तीनों रूट ब्रेन तक पहुंचने तक के रूट हैं। मोस्ट कॉमन रूट होता है इन सब बैक्टीरिया को ब्रेन तक पहुंचने का ब्लड, ब्लड इनको वहां तक लेके जाता है, ये मोस्ट कॉमन रूट होता है। इसके अलावा सेकंड कॉज होता है डायरेक्ट स्प्रेड। देखो मान लो किसी इंसान के ओटाइटिस मीडिया है या फिर मैस्टोइडाइटिस है या फिर साइनोसाइटिस है, इसको समझते हैं थोड़ा सा। देखिए मान लीजिए किसी, ये मेरा एक्सटर्नल ईयर है, ये सॉरी ये ये मेरा एक्सटर्नल ईयर है और ये मेरा मिडिल ईयर है, ठीक है। मिडिल ईयर में मेनली इन्फेक्शन जो होता है उसे हम बोलते हैं ओटाइटिस मीडिया, ठीक। और जो मिडिल ईयर होता है ये क्लोज कॉन्टैक्ट में होता है मेनिंजिस के, ठीक। तो हो सकता है कि ये जो इन्फेक्शन हुआ है ईयर में, ये पहुंच जाए ब्रेन में। कई तरीके होते हैं ब्रेन में पहुंचने के, जब आप ईएनटी पढ़ेंगे तो आपको मालूम पड़ेगा। फिर आप फिलहाल आप बस ध्यान रखें कि अगर मिडिल ईयर का इन्फेक्शन जिसे हम बोलते हैं ओटाइटिस मीडिया, वो वो ब्रेन के बहुत क्लोज प्रॉक्सिमिटी में होता है और वहां से इन्फेक्शन ब्रेन तक पहुंच सकता है, ठीक। या फिर जो मैस्टॉइड प्रोसेस होता है, आप लोग जानते हो कि जैसे ये मेरा कान है तो कान के पीछे एक ये होता है मैस्टॉइड प्रोसेस। मैस्टॉइड प्रोसेस का अगर इन्फेक्शन है, मैस्टॉइडाइटिस हो गया है, तो ये भी बहुत क्लोज प्रॉक्सिमिटी के होता है ब्रेन के, यहाँ से भी इन्फेक्शन जा सकता है, ठीक। या किसी के साइनोसाइटिस है, साइनसिस कहाँ होते हैं, मान लो ये मेरा फेस है, ये मेरी शक्ल है, तो नाक के अंदर साइनसेस प्रेजेंट होते हैं, मैक्सिलरी साइनस यहाँ पे होता है, ठीक है। तो इन साइनसेस से इन्फेक्शन क्रिबीफॉर्म प्लेट होती है, क्रिबीफॉर्म प्लेट एक एक ये नोज की रूफ होती है, रोज की रूफ इसे बोलते हैं क्रिबीफॉर्म प्लेट। तो इस साइनस से इन्फेक्शन इस क्रिबीफॉर्म प्लेट को होते हुए ये क्रिबीफॉर्म प्लेट नोज और ब्रेन के बीच का डोर होता है, तो इस साइनस से इन्फेक्शन इस क्रिबीफॉर्म प्लेट को क्रॉस करते हुए ब्रेन में जा सकता है, ठीक है। तो डायरेक्ट स्प्रेड हो गया कहाँ से, इन्फेक्टेड पार्ट था ओटाइटिस मीडिया, मैस्टोइडाइटिस और साइनोसाइटिस, वहां से इन्फेक्शन कहाँ चला गया, हम लोग के ब्रेन में चला गया, ठीक। थर्ड कॉज होता है कि एनाटॉमिकल डिफेक्ट है तुम्हारे सीएनएस में, ठीक। ये क्यों हो सकता है, या तो ये ट्रॉमा की वजह से हो सकता है कि कोई ट्रॉमा हुआ उसकी वजह से आपके ब्रे, आ, आ, आपके ब्रेन में कोई एनाटॉमिकल डिफेक्ट आ गया, या फिर कंजेनिटल डिफेक्ट होते हैं, ठीक है, इनकी वजह से हो सकता है, ठीक। ये क्या होते हैं अभी हम आगे पढ़ेंगे। अब आते हैं प्री डिस्पोजिंग फैक्टर्स, वो फैक्टर जो कि मेनिंजाइटिस को इंक्रीज करते हैं, मतलब ऐसे इंडिविजुअल जिनमें ये फैक्टर्स होंगे वो ज़्यादा प्री डिस्पोज रहेंगे मेनिंजाइटिस के लिए, ठीक। सबसे पहले बात करते हैं एज की। देखो जो एज होते हैं उसमें आते हैं नियोनेट्स। जो नियोनेट्स होते हैं उनका ब्लड ब्रेन बैरियर एक तो ठीक से डेवलप नहीं हुआ होता है, पहली बात। दूसरा कि उनका जो इम्यून सिस्टम होता है वो भी इमेच्योर होता है, तो इसीलिए उनमें खतरा ज़्यादा रहता है मेनिंजाइटिस का, ठीक है। सेकंड है, कुछ बच्चे होते हैं क्योंकि जो मदर की वूम होती है, जो उसकी बर्थ कैनाल होता है, उसमें बहुत सारे बैक्टीरिया कोलोनाइज रहते हैं, नॉर्मली भी कोलोनाइज रहते हैं। तो क्या पता ऐसा हो सकता है कि किसी बच्चे की डिलीवरी हो रही है और उस डिलीवरी के वक्त उसने वो इन्फेक्शन माँ की बर्थ कैनाल से एक्वायर कर लिया, ठीक है, तो ये केस हो सकता है। अब आ जाओ, आ, आ, और क्या था यार, एक, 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 एक सेकंड, एक सेकंड, एक सेकंड।
हाँ फिर उसके बाद सेकंड फैक्टर होता है वैक्सीनेशन। देखो ऐसा देखा गया है कि जो लोग वैक्सीनेटेड है एच I B मतलब एच I B vaccine से, मतलब एच I B vaccine किसके लिए होती है, हीमोफिलस इन्फ्लुएंजा के लिए। तो जो लोग एच I B vaccine से वैक्सीनेटेड हैं उनमें MENINGITIS का खतरा कम हो जाता है, और जो और जो लोग वैक्सीनेटेड नहीं है उनमें खतरा बढ़ा हुआ रहता है, या फिर जो नॉर्मल प्रिविलेंस है वो रहता है, ठीक। सो वैक्सीनेशन ये एक प्री डिस्पोजिंग फैक्टर है, अगर आप वैक्सीनेटेड नहीं है तो आप प्री डिस्पोज हैं MENINGITIS के लिए, ठीक। अच्छा, ये वही लिखा हुआ है कि following H I V vaccination causes of meningitis, sorry cases of meningitis are decreasing. फिर आते हैं third, factors that promote infection at primary site. देखो ऐसे कोई भी हम लोग की बॉडी में ऐसी कोई भी चीज़ें जो हम लोग की बॉडी में इन्फेक्शन को, को प्रमोट करती हैं वो MENINGITIS करवा सकती है, जैसे कि डायबिटीज़। डायबिटीज़ में तुम्हें मालूम है कि ब्लड ग्लूकोज बढ़ा हुआ रहता है, ठीक है, तो इसकी वजह से अ, हमारे ब्लड में ग्लूकोज की मात्रा ज़्यादा रहती है, तो कभी बैक्टीरिया को कोलोनाइज करने का खतरा ज़्यादा रहता है इसमें, ठीक। या फिर स्प्लेनेक्टॉमी हो गई, इसका मतलब उसका इम्यून सिस्टम वीक हो गया, या फिर कोई पर्सन अल्कोहलिक है तो लोग ज़्यादा क्या है प्रीडिस्पोज हैं MENINGITIS के लिए। फिर आते हैं presence of C S F shunt. देखें कई ऐसे पेशेंट होते हैं जिनमें हो जाता है हाइड्रो हाइड्रोसिफेलोसील होता है, ठीक है। उसमें क्या होता है कि जो हम लोग की ब्रेन की मेनिंजेस हैं उनके बीच में पानी भर जाता है, ठीक। तो उस पानी को निकालने के लिए हम लोग एक सर्जरी करते हैं, ठीक है, और उस और एक शंट बनाते हैं, मतलब हमारे ब्रेन को एक ब्लड वेसल से डायरेक्ट जोड़ते हैं ताकि जो एक्सेस फ्लूइड है वो यहाँ पे निकल जाए, ठीक। इसे बोलते हैं सी एस एफ शंट। फिलहाल बस इतना ध्यान रखो कि सी एस एफ शंट में कुछ ऐसा करते हैं कि हम लोग ब्रेन को कि जो मतलब हमारी मेनिंजेस हैं उनको हम लोग उनका उनको कहीं और ड्रेन करते हैं, बॉडी में कहीं और ड्रेन करते हैं, तो क्या पता वो जो तुमने ड्रेन करने के लिए नई वो लगाई है नली या पाइप, उससे वहाँ तक इन्फेक्शन चला गया, ठीक। फिफ्थ है breach in blood brain barrier. Simple सी बात है यार, ब्लड ब्रेन बैरियर हम लोग के ब्रेन में कोई भी इन्फेक्शन जाने से रोकता है, और अगर किसी के ब्लड ब्रेन बैरियर में कोई ब्रीच आ गई, कोई खराबी आ गई है, तो इन्फेक्शन ब्रेन तक जल्दी पहुँचेंगे, ठीक। अब आते हैं क्लिनिकल फीचर्स पे, बहुत इंपॉर्टेंट है क्लिनिकल फीचर्स। सबसे पहले इंक्यूबेशन पीरियड देखते हैं, तो लगभग इंक्यूबेशन पीरियड इन सारे बैक्टीरिया का होता है लगभग चार दिन, ठीक है, और दो से दस दिन एवरेज है, लेकिन आप चार दिन याद रखना। सबसे पहले हम लोग बात करते हैं सिम्टम की, इंपॉर्टेंट सिम्टम तो वही है fever, vomiting, altered consciousness, headache, photophobia, ये ओकेशनल फोटोफोबिया, ये इंपॉर्टेंट सिम्टम होते हैं। जैसे कि जिस इंसान के MENINGITIS होगा उसके फीवर होगा, वॉमिटिंग होगी, अल्टर्ड कॉन्शियसनेस, अपने पूरी तरीके से होशो आवाज़ में नहीं रहेगा। कभी कभी ऐसा होता है, हर वक्त नहीं। जब एक, जब, जब वो बहुत प्रीडिस्पोज कर जाता है आदमी तब ऐसा होता है। ऐसा नहीं कि पर्सन हर वक्त अल्टर्ड कॉन्शियसनेस में रहेगा, हर वक्त नहीं रहेगा, कभी कभी कुछ टाइम ऐसा आ जाएगा कि इसमें वो अपना कॉन्शियसनेस खो देगा और पर्सन के हेडेक होगा, और फोटोफोबिया मतलब कि उसको इरिटेशन होगी, अगर वो ज़्यादा लाइट में रहेगा तो उसको इरिटेशन होगी, इसे बोलते हैं फोटोफोबिया, और ये ओकेशनल होता है, ठीक। अब आते हैं सबसे इंपॉर्टेंट साइन ऑफ मेनिंजाइटिज्म। जो मैंने आपको साइन बताए थे अभी तक, फीवर, वॉमिटिंग, ये तो हज़ारों डिजीज़ में होते हैं, लेकिन ये जो मैं आपको तीन साइन बताने जा रहा हूँ ये सिर्फ MENINGITIS में होते हैं, ठीक है, तो इसलिए बहुत इंपॉर्टेंट साइन है। सबसे पहले न्यूकल रिजिडिटी, जो इंसान है उसकी जो नेक है वो बहुत स्टिफ रहेगी, और ये पैथोग्नोमिक साइन होता है MENINGITIS का, स्टिफ नेक या फिर न्यूकल रिजिडिटी। सेकंड होता है बहुत इंपॉर्टेंट, ये तीनों साइन बहुत इंपॉर्टेंट एग्जाम में आते हैं। सेकंड है कर्निक साइन। कर्निक साइन में क्या है कि जब आप आ, उस इंसान का हिप फ्लेक्स करोगे 90 डिग्री पे और फिर उससे बोलोगे कि अपना पैर तुम सीधा करो। मान लो ये इंसान लेटा हुआ था, मैं इसकी फोटो भी दिखा दे रहा हूँ, ठीक है, और तुमने इसका एक पैर से हवा में उठाया, बोला कि अब तुम इस पैर को सीधा करो, वापस से इसको भी नीचे ले आओ, तो वो नहीं ला पाएगा क्योंकि इसके हैमस्ट्रिंग में क्या रहेगा, बहुत खिंचाव रहेगा, मतलब जो उसकी हैमस्ट्रिंग मसल रहेगी बहुत स्टिफ रह जाएगी, ठीक है। इसकी फोटो आप लोग देख सकते हैं, अपूर्व शास्त्र में बनी हुई है। ये देखो, हमने ये अभी हिप और जो नी है ये फ्लेक्स नाइन्टी डिग्री पे, अब इसे बोलेंगे नीचे ले जाओ तो ये नहीं ले जा पाएगा क्योंकि इसकी हैमस्ट्रिंग क्या है, स्टिफ रहेगी, ठीक है। थर्ड होता है ब्रूडिजिंस, ब्रू क्या नाम है पे, ब्रुडजिंस्की साइन, ठीक है, ब्रुडजिंस्की साइन। इसमें क्या होता है, पैसिव फ्लेक्शन, जब आप उस इंसान की नेक का पैसिव फ्लेक्शन करोगे, देखो पैसिव फ्लेक्शन है, एक्टिव नहीं है, मतलब तुम उसका सर ऐसे उठाओगे हल्का सा, तो उसका जो हिप और नी है वो स्पॉन्टेनियस फ्लेक्शन करेंगे, मतलब अपने आप वो भी उठ जाएंगे। देखो इसकी भी फोटो है, देखो ये जो सुंदर औरत है ये क्या कर रही है, इसका जो हेड है इसको पैसिवली फ्लेक्स कर रही है, तो जो इसका हिप और नी है ये अपने आप क्या हो जा रहा है, फ्लेक्स हो जा रहा है, ठीक। इसे हम लोग बोलते हैं ब्रुडजिंस्की साइन। अब इन्फेंट्स में, इन्फेंट्स में जो नॉर्मल साइन है फीवर वगैरह ये सब तो दिखेंगे ही, जो अलग साइन आपको दिख सकता है वो हो सकता है बल्जिंग फ्रंटनेल, ठीक। उसका सर ऐसे जो उसका वो होगा फोरहेड बच्चे का थोड़ा सा ऐसे बड़ा होगा ऐसे, इसे बोलते हैं बल्जिंग फ्रंटनेल, ठीक। और कॉम्प्लिकेशन क्या हो सकते हैं MENINGITIS के, तो इंक्रीज इंट्राक्रैनियल प्रेशर हो सकता है, स्ट्रोक हो सकते हैं, सीजर्स हो सकते हैं। अब आ जाते हैं लैब डायग्नोसिस पे, बहुत इंपॉर्टेंट है इसकी लैब डायग्नोसिस MENINGITIS की। आधी इसमें पढ़ाऊंगा, आधी नेक्स्ट में पढ़ाऊंगा। देखो लैब डायग्नोसिस में हम लोग क्या करेंगे, सबसे पहले जो सीएसएफ होता है इसका आइडियल स्पेसिमेन होता है पायोजेनिक MENINGITIS के लिए। सबसे पहले आप इंसान का सीएसएफ निकालोगे, उसको टेस्ट करोगे, बहुत इंपॉर्टेंट। सीएसएफ कलेक्शन कैसे करते हैं, तो लंबर पंक्चर करते हैं। लंबर पंक्चर आप लोग को मालूम ही होगा, ठीक है। अब वही एल थ्री एल फोर के बीच में इंजेक्शन लगाते हैं और फिर वहाँ पे उसको इंजेक्शन को इंसर्ट करते हैं, तो फिर तीन बार आवाज़ आती है, टक टक टक। पहली बार आवाज़ ड्यूरामेटर क्रॉस करने की, दूसरा अरेक्नॉइड क्रॉस करने की, ठीक है। तो फिर वो अब पहुंच गया अरेक्नॉइड और पायामेटर के बीच में, फिर हमने वहाँ से सीएसएफ का सैंपल निकाला, फिर क्या किया उसको, उसको हमने फिर भेज दिया उसके लिए सैम्पलिंग के लिए। तो सीएसएफ कलेक्शन हम करते हैं भाई लंबर पंक्चर, और जो सीएसएफ सैंपल उसको 37 डिग्री सेल्सियस पे रखते हैं, उसको कभी भी रेफ्रिजरेटर में नहीं रखते हैं, नेवर रेफ्रिजरेट, क्योंकि जो डेलिकेट माइक्रो ऑर्गेनिज्म होंगे अगर उस सैंपल में, जैसे कि हीमोफिलस इन्फ्लुएंजा, ये सब इनकी डेथ हो जाती है, ठीक, may die. Never refrigerate as delicate micro organism like Haemophilus influenza may die, ठीक। अब जब हम लोगों ने सीएसएफ निकाल लिया तो उसको हम लोग तीन पार्ट में डिवाइड करते हैं। कुछ सैंपल भेजते हैं सेल काउंट के लिए, कुछ सैंपल भेजते हैं बैक्टीरियोलॉजिकल एग्जामिनेशन के लिए, कुछ सैंपल भेजते हैं बायोकेमिकल एग्जामिनेशन के लिए, ठीक। अब ये जो टेबल आपके सामने बनी हुई है ये बहुत इंपॉर्टेंट टेबल है, एग्जाम में ये टेबल ज़रूर ज़रूर ही आती है, ज़रूर ही ज़रूर आती है, इतना मैं फोर्स कर रहा हूँ, पक्का ही आती है, ठीक है। तो पहले हम लोग पढ़ते हैं इस टेबल को, समझते हैं। देखो अब अब हमने सीएसएफ में यहाँ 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 भेज दिया सैंपल और हमारे पास रिपोर्ट्स आ गई है। तो पहले तो हम ये जानें कि नॉर्मल हमारे सीएसएफ में कैसे कैसे चीज़ें होती हैं और इन्फेक्शन के बाद क्या बढ़ता है और क्या कम होता है, ठीक। देखो नॉर्मल सीएसएफ प्रेशर जो होता है हमारे ब्रेन का वो होता है 50 to 150 mm of water. TLC per mm cube होता है 0 टू 5 टीएलसी। टीएलसी काउंट बहुत कम होता है, 0 से 5 होता है टीएलसी पर एमएम क्यूब।
जो प्रीडोमिनेंट सेल होती है, इन टीएलसी में जो प्रीडोमिनेंट सेल है वो होती है लिम्फोसाइट। जो हमारे सीएसएफ में ग्लूकोज की मात्रा होती है एमजी परसेंट में, वो होती है सेवेंटी टू हंड्रेड। और जो हमारे सीएसएफ में प्रोटीन होता है नॉर्मली वो होता है पंद्रह से पैंतालीस, ठीक। अब तुम्हारे पास सीएसएफ सैंपल की रिपोर्ट्स आ गई हैं। मान लो कि उस इंसान के बैक्टीरियल MENINGITIS है तो, तो उसका सीएसएफ प्रेशर बहुत इमेंस होगा, more than one eighty M M of water होता है। टीएलसी काउंट जहाँ पे जीरो से पाँच होता है नॉर्मली पर एम एम के, उसमें बढ़ के सौ से दस हज़ार तक उसका टीएलसी काउंट चला जाएगा। प्रीडोमिनेंट सेल जो अब तक लिम्फोसाइट थी वो अब क्या है, न्यूट्रोफिल है। याद करो मैं तुमसे बोला था बिल्कुल पहले पहले पेज पे जब मैंने हमने स्टार्ट किया तो मैंने कहा था elevated P M N L cells, ये क्या होती है, न्यूट्रोफाइल न्यूट्रोफिल्स होती हैं। तो जब बैक्टीरियल MENINGITIS होगा तो न्यूट्रोफिल्स बहुत नंबर में बढ़ जाएंगे। ग्लूकोज, ग्लूकोज की बहुत कमी हो जाएगी, ग्लूकोज चालीस से कम हो जाएगा, चालीस से कम हो सकता है, इवन एबसेंट तक हो सकता है अगर बहुत ज़्यादा सीवियर केस है तो, ठीक। सो सोचो जो चीज़ चालीस से सत्तर थी वो चीज़ या तो बहुत कम है तो गायब ही हो गई बिल्कुल। Last total proteins, total proteins normally होता है पंद्रह से पैंतालीस एम जी परसेंट, इस केस में तुमको मिलेंगे मोर देन फोर्टी फाइव, लगभग ढाई सौ के आसपास मिलते हैं, ढाई सौ एम जी डी एल के आसपास। अच्छा मान लो तो मान लो उस इंसान के वायरल MENINGITIS है तो तुम कैसे वो करोगे डिफ्रेंशिएट, तो उसका C S F pressure normal होगा या हल्का इंक्रीज होगा। टी एल सी काउंट पच्चीस से पाँच सौ, सोचो ये ज़्यादा नहीं है, पच्चीस से पाँच सौ, ठीक है, लेकिन यहाँ पे सौ से दस हज़ार तक जा रहा है। तो वायरल में टीएलसी काउंट बढ़ता है लेकिन एज कंपेयर टू बैक्टीरियल बहुत कम बढ़ता है, ठीक, पाँच गुना हो रहा है, ठीक है, मैक्सिमम मान लो पच्चीस याद रखो कि पच्चीस से पाँच सौ तक हो जाता है। प्री डोमिनेंट सेल यहाँ पे भी लिम्फोसाइट रहती है, यहाँ पे भी लिम्फोसाइट रहती है। ग्लूकोज नॉर्मल रहता है, जितना यहाँ पे भी है उतना यहाँ नॉर्मल ही रहता है। टोटल प्रोटीन्स बीस से अस्सी के बीच में रहते हैं, तो या तो आप बोल दो नॉर्मल रहते हैं या फिर स्लाइटली इंक्रीज होता है, ठीक। कैसे याद करेंगे तो ध्यान से देख लो। बैक्टीरिया तो बिल्कुल ब्रेन की मतलब अ, क्या बोलूँ मैं, हालत ही ख़राब कर देता है, ठीक है। तो इसमें देखो हर चीज़ उल्टी फुल्टी हो गई, सीएसएफ प्रेशर बहुत बढ़ गया, टीएलसी बहुत बढ़ गया, सेल्स ही अब न्यूट्रोफिल का नंबर ज़्यादा हो गया, ग्लूकोज एब्सेंट तक हो जा रहा है, total proteins more than two fifty जा रहे हैं, ठीक है। वायरल में आ जाओ, वायरल में सब चीज़ नॉर्मल रहती है, याद करो, देखो सीएसएफ प्रेशर भी लगभग नॉर्मल रहेगा, प्री डोमिनेंट सेल भी लिम्फोसाइट ही रहेगी, ग्लूकोज भी नॉर्मल रहेगा, टोटल प्रोटीन्स भी नॉर्मल ही रहेंगे, ठीक। बस यहाँ पे टीएलसी काउंट बढ़ता है लेकिन ज़्यादा नहीं बढ़ता है कंपेयर टू बैक्टीरियल MENINGITIS, ठीक। ये बहुत इंपॉर्टेंट है, आप किसी का सीएसएफ एनालिसिस करोगे तो आप रिपोर्ट देख के बता सकते हो कि उसके बैक्टीरियल MENINGITIS है या फिर वायरल MENINGITIS है, ठीक। सेकंड, हम लोग ने सीएसएफ टेस्ट कर लिया, अब हम लोग ब्लड कल्चर भी कर सकते हैं। तो हम लोग ब्लड को जो ऑटोमेटेड ब्लड कल्चर बॉटल्स होती हैं जैसे कि बैकटेक और अलर्ट आपने पढ़ा होगा, उनमें हम लोग इसको कल्चर करते हैं, फिर भेज देते हैं इसको, अ, उसके लिए टेस्टिंग के लिए। फिर थर्ड है कि मान लो किसी पेशेंट के सस्पेक्टेड मेनिंजोकोकल MENINGITIS है, तो मेनिंजोकोकल किसी का MENINGITIS होता है ना तो उसके स्किन पे रैशेस वगैरह भी पड़ते हैं, तो हम लोग स्क्रेपिंग ले सकते हैं उसके रैशेस से या पस ले सकते हैं, ठीक है, और उसको टेस्टिंग के लिए भेज सकते हैं कि उसमें मेनिंजोकोकाई है कि नहीं। और ट्रांसपोर्ट करते हैं अगर मेनिंजोकोकल MENINGITIS है तो जो हम लोग सैंपल लेंगे रैशेस का और पस का, उसको ट्रांसपोर्ट करते हैं स्टुअर्ट मीडियम में। ये आपने पढ़ा होगा, ये इसका, ये स्टुअर्ट मीडियम बहुत इंपॉर्टेंट मीडियम होता है फॉर मेनिंजोकोकस, ठीक है। अब तक हम लोगों ने सीएसएफ टेस्ट कर लिया है, ब्लड की रिपोर्ट भेज दी है और मेनिंजोकोकल है तो एक स्पेशल केस पढ़ लिया है। अब नेक्स्ट जो वीडियो आएगी उसमें हम लोग कल्चर पढ़ेंगे, कल्चर बहुत इंपॉर्टेंट है, I hope इतना समझ में आया होगा, इतना याद कर लीजिएगा। Thank you, bye bye.